नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं कोटा जिला कोटा जिला दर्शन करने वाले हैं और एक क्विक रिवीजन होने वाला है, तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कोटा ज़िले का परिवहन कोड। तो इसका परिवहन कोड है आर जे बीस और कोटा का शुभंकर है उद बिलाव। और कोटा के उपनाम की बात कर लेते हैं तो राजस्थान की औद्योगिक नगरी है और राजस्थान की शैक्षिक नगरी भी कहा जाता है, राजस्थान का कानपुर कहा जाता है और राजस्थान का नालंदा भी कहा जाता है इसको, और उद्यानों की नगरी भी कहा जाता है। अब इसके थोड़े इतिहास देख लेते हैं। तो कोटा की स्थापना हुई थी सन उन्नीस हाँ सोलह सौ इकतीस में और इसका नामांकरण कोटिया भील के द्वारा किया गया था। और सीमा रेखा की बात कर लेते तो कोटा ज़िले के छः कोटा के छः ज़िलों के साथ सीमा लगती है और एक राज्य के साथ भी लगती है जो कि है एमपी, और एमपी के साथ इसकी सीमा दो बार लगती है। भौतिक प्रदेश की बात कर लेते हैं तो दक्षिण पूर्वी पठार में स्थित है। यहाँ पे वर्षा होती है नब्बे से 120 सेंटीमीटर की और मिट्टी पाई जाती है यहाँ पे काली मिट्टी पाई जाती है। अब फसलें देख लेते हैं। फसलें यहाँ पे अधिकतर व्यापारिक फसलें बोई जाती है, मसाले उगाए जाते हैं यहाँ पे। और अब देख लेते हैं अपवाह तंत्र और सिंचाई परियोजना। तो यहाँ पे चंबल नदी है, चंबल नदी कोटा ज़िले से गुजरती है और चंबल नदी पर यहाँ पर जवाहर सागर बांध बना हुआ है और इसे पिकअप बांध, हाँ, पिकअप डैम और कागजी डैम कहा जाता है। और ये जवाहर सागर बांध बोराबास गांव में बना हुआ है। और आगे चलते हैं तो यहाँ पे कोटा बैराज भी बनी हुई है जिसे अधिकतर सिंचाई के तौर पर उपयोग में किया जाता है और ये कैचमेंट एरिया के आधार पर सबसे बड़ा बैराज भी माना जाता है। और कोटा बैराज और जवाहर सागर बांध के बीच में जो जगह आती है वहाँ पे चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य भी है। और अब देख लेते हैं चंबल नदी। चंबल नदी में गंगे सूस पाई जाती है। गंगे सूस क्या है? ये डॉल्फिन की डॉल्फिन मछली है। और हाँ, कोटा में हैंगिंग ब्रिज भी है जिसे झूलता हुआ पुल कहा जाता है। इसका उद्घाटन हुआ था 29 अगस्त 2017 को और ये पूर्व से पश्चिम गलियारा में आता है। नेक्स्ट देख लेते हैं सिंचाई परियोजना की। तो कोटा में सिंचाई परियोजना है सावन भादो परियोजना, तकली परियोजना है यहाँ पे और हरीश चंद्र सागर परियोजना है।
अगला देख लेते हैं मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। तो कोटा में मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान है जो 760 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और ये कोटा, चित्तौड़गढ़, झालावाड़ में है। और राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था जनवरी 2012 में और ये थर्ड राष्ट्रीय उद्यान है। और बाघ परियोजना चलाई गई यहाँ पे अप्रैल 2013 में और ये थर्ड टाइगर प्रोजेक्ट के रूप में माना जाता है। गागरोनी तोते पाए जाते हैं यहाँ पे और बाड़ोली के शिव मंदिर भी है। और अबली मिनी का महल बना हुआ है कोटा में। और ये अबली मिनी कौन थी? ये मुकुंद सिंह की पासवान थी। और ये अबली मिनी का महल हाड़ौती का ताजमहल के रूप में जाना जाता है। और तिप्तिया और आलनिया ये आदि मानव के अवशेष पाए जाते हैं यहाँ पे तिप्तिया और आलनिया जगह पे। और मानव के शैल चित्र भी कहा जाता है इन्हें। अगला देख लेते हैं कोटा जंतुआलय। और ये कोटा जंतुआलय है, राजस्थान का सबसे नवीनतम जंतुआलय कहा जाता है इसको। और यहाँ पे सर्प उद्यान भी है। उम्मेदगंज जो रिजर्व कंजर्वेटिव एरिया आता है। नेक्स्ट है कनसुआ का शिव मंदिर। कनसुआ का शिव मंदिर भी कोटा में है, कोटा के रानपुरा जगह पे। और इसका निर्माण हुआ था आठवीं शताब्दी में। और ये उत्तर गुप्तकालीन शैली का बना हुआ है। और यहाँ पे हजार मुखी शिवलिंग बने हुए हैं। और कण्व की तपोस्थली भी है कणसुआ का शिव मंदिर। रानपुरा ये राजस्थान का पहला एग्रो फूड पार्क है। और फर्स्ट फेज और सेकंड फेज है। सेकंड फेज में यहाँ पे मिल्क पाउडर कारखाना है। और कैथून जगह है एक कोटा में, यहाँ पे विभीषण मंदिर है। और ये विभीषण मंदिर आठवीं शताब्दी का मंदिर है और ये उत्तर गुप्त कालीन शैली का मंदिर है। और ये राजस्थान का पहला टेलीमेडिसिन सेंटर है। और राज्य का पहला टेलीमेडिसिन सेंटर यहाँ पे बनाया गया था। और श्री हनुमान कृषि उपज परिसर मंडी भी है यहाँ पे। और ये राज्य की पहली निजी मंडी है जिसकी स्थापना की गई थी सन 2005 में। और इसकी स्थापना किसने की थी? ऑस्ट्रेलियन कंपनी द्वारा, ए डब्ल्यू बी ये कंपनी का नाम है। और अगला है कोटा में है एक मधुरादास मंदिर, मथुरादास मंदिर, इसकी स्थापना हुई थी राजा शिवगण द्वारा और राजा दुर्जनशाल द्वारा यहाँ मूर्ति वृंदावन से लेकर आए थे। ये राजा दुर्जनशाल यहाँ पे मूर्ति वृंदावन से लाए थे और ये यहाँ पे वल्लभ संप्रदाय की पीठ भी है। अगला है यहाँ पे श्री डाड देवी का मंदिर। कोटा में श्री डाड देवी का मंदिर भी है जो नागर शैली पर आधारित मंदिर है और ये डाड देवी की पूजा की जाती है यहाँ पे माँ दुर्गा के रूप में। अगला मंदिर है यहाँ पे शिवमठ मंदिर। ये भी नाथ संप्रदाय का मंदिर है और यहाँ नागा साधु की तपोस्थली भी है। नेक्स्ट देख लेते हैं चार चौमा शिवालय भी कोटा में है और यहाँ पे शिव की चतुर्मुखी प्रतिमा है और त्रिकाल का चौबीसा मंदिर भी है कोटा में और ये जैन मंदिर से संबंधित है और तीन काल के तीर्थंकर की प्रतिमा है यहाँ पे, चौबीस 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 और बहत्तर टोटल प्रतिमा है। नेक्स्ट देख लेते हैं भीम चोरी। भीम चोरी ये है कोटा में और चबूतरे पर भीम मंदिर है और भीम का मंडप बना हुआ है। अब कोटा डेरिया की बात कर लेते हैं तो कोटा डेरिया यहाँ साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। बनारस की साड़ियाँ वसुंधरा राजे द्वारा इसका प्रचार किया गया था और सन 2007 में यूएनओ द्वारा वुमेन टुगेदर अवार्ड ये दिया गया था इन्हें और इसके जनक है आलीजान। और देख लेते हैं दशहरा मेला ये भरता है कोटा में, ये आश्विन शुक्ल दशमी को भरता है और इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? महाराजा माधो सिंह फर्स्ट के द्वारा, महाराजा फर्स्ट सिंह के शासनकाल में इसकी शुरुआत की गई थी। और यहाँ पे कोटा में एडवेंचर स्पोर्ट्स भी बने हुए हैं जिनका आयोजन करता है राजस्थान पर्यटन विभाग। और कोटा में शारबाग भी है जो हाड़ा शासकों का शमशान स्थल है। और कोटा में चंबल उद्यान भी है और कोटा दुर्ग भी है, कोटा सागर तालाब भी है और राजस्थान का प्रथम यातायात पार्क उन्नीस सौ बानवे में यहाँ पे बनाया गया था। नेक्स्ट है 1912-13 में यहाँ पे सहकारिता की शुरुआत की गई थी, जिसका श्रेय जाता है रघुनाथ चतुर्वेदी को। और एक पुस्तक है रघुनाथ का मुकदमा, ये लिखी थी सागरमल गोपा ने, ये भी इम्पोर्टेंट है काफ़ी। नेक्स्ट है 1975 में राज्य लोक अदालतों की शुरुआत की गई थी। और कोटा में वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय भी है। ये राज्य का पहला खुला विश्वविद्यालय है जो उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना की गई थी। और कोटा यूनिवर्सिटी की स्थापना सन 2003 में की गई थी। और ब्लैक पोटरी भी पोटरी ये कोटा में है। सात अजूबा भी यहाँ पे है और कोटा चित्र शैली भी प्रसिद्ध है। ये कोटा चित्र शैली की बात करें तो यहाँ पे नीला रंग अधिकतर प्रयोग में हुआ है और शिकार के बहुतायत पेंटिंग्स हैं यहाँ पे। और स्वतंत्र अस्तित्व का श्रेय महारावल राम सिंह को जाता है। और ये हाँ, राजस्थान में सर्वाधिक साक्षरता की बात करें तो वो भी कोटा की है। और राज्य में सर्वाधिक महिला साक्षरता ये भी कोटा जिले की है। नेक्स्ट है कणसवा का लेख। कणसवा का लेख ये 738 ईस्वी का है और ये मौर्य राजा धवल सिंह धवल से संबंधित है। नेक्स्ट है Kota super thermal power station, ये कोटा में है और राज्य राज्य का पहला तापीय विद्युत गृह है। और ये बिटुमिन कोयला आता है, इसका प्रयोग हुआ है होता है यहाँ पे। और ये पांच चरण और सात इकाइयाँ हैं यहाँ पे, जिससे 1240 मेगावाट की बिजली उत्पादित होती है। नेक्स्ट है रंगपुर, ये भी कोटा में है और कोटा गैस परियोजना है यहाँ पे और ये 330 मेगावाट की बिजली उत्पादित की जाती है यहाँ से। और गुडादित शिव मंदिर जो कि पंचायतन शैली का है वो भी यहाँ पे है रंगपुर में। नेक्स्ट है रामगंज। रामगंज में धनिया मंडी भी है और बायोमास संयंत्र भी है जो शहरी कचरे को उपयोग में लेता है। और कोटा में श्री राम सीमेंट है और ये सबसे छोटी इकाई है इसकी। नेक्स्ट है मोडक। मोडक भी कोटा में है और यहाँ पे मंगलम सीमेंट है और एक जगह है कोटा में गड़े पान, Chambal fertilisers and chemicals limited. और इसकी निजी इकाई जो है वो के के बिरला सीमेंट की है। और यहाँ पे यूरिया भी है, यूरिया का उत्पादन होता है और उत्तम वीर यूरिया ये कंपनी है। नेक्स्ट है इंद्रप्रस्थ औद्योगिक एरिया, ये भी कोटा में है। और सेमकोर ग्लास वर्क्स, ये भी कोटा में फेमस है और ये सैमसंग पिक्चर ट्यूब बनाता है। नेक्स्ट है नौकायान एकेडमी, ये भी कोटा में है और राज्य की प्रथम जिला प्रमुख नरें नगेंद्र बाला, ये भी कोटा ज़िले से संबंधित है। और कोटा में खड़े गणेश का मंदिर भी है और बादशाह की सवारी भी कोटा में निकाली जाती है। और राज्य का प्रथम कृषि कियोस्क जो नानता में है, कोटा में। और अठारह सत्तावन की अठारह सत्तावन की क्रांति भी यहाँ पे लाला जयदयाल और मेहराब खान जो कि यहाँ के नेतृत्व करता थे अठारह सत्तावन की क्रांति में। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।